कैसे हैं आप लोग आज की इस वीडियो में हम फ्ली फैर की टॉप फाइफ ओवर पावर गंस की बात करना वाले हैं तो जो भी चैनल पे नया हो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल नोटिफिकेशन को अनलॉक कर दो ताकि हमारी नए वीडियो की नए इंस्टे नोटिफिकेशन आपको सबसे जल्दी मिले तो जल्दी से वीडियो को हम अब शुरू करते हैं नमबर फाइफ ग्रोजा ग्रोजा को मैंने नमबर फाइफ पे इसलिए रखा है क्योंकि यह बहुत ही ज़्यादा पॉपिलर गन है जब अब जी था तब तो यह और भी ज़्यादा पॉपिलर थी यार यह फ्री फाइर में भी है यानि कि देखिए यह 182 का डैमेज रखती है 203 का डैमेज भी देती है कभी-कभी हैड पर और बोड़ी पर 37 यानि कि 37 का डैमेज देती है तो कहां से नहीं हुई यह ओवर पावर तो यह देखिए कितना हेड ले लिए हेड का डैमेज भी इसका बहुत ज़्यादा होता है जिसकी भी फेवरिट गन ग्रोजा है चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो तो ग्रोजा के लिए एक सब्सक्राइब तो बनता है तो आजकल से बहुत सारे गेमर्स भी यूज करते हैं जैसे कि एस गेमिंग, टोटल गेमिंग, अजुभाई, अमेदुभाई कभी भी यूज करते हैं तो हम बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट गन के साथ नमबर फोर, M249 इसे मैंने नमबर फोर पे इसलिए रखा है क्योंकि एक बारी में पूरी हैंड्रिट, हैंड्रिट गोलियां शूट कर सकती है जैसा कि आप देख रहे हैं, कितनी रिलोड्स हो सकती है इसमें एक पाई में तो कहां से नहीं होई यह ओवर पावर और इसमें हेट शॉट भी बहुत अच्छी तरीके से लगता है देखिए, 99 का डेमेज, 151 का डेमेज मतलब अगर कोई बंदा आपको मार रहा है और आप पे रिलोड करने का टाइम नहीं है तो आप M249 ले सकते हो इसमें कोई शक्की बात नहीं है कि M249 एक ओवर पावर गन नहीं है आगे तो और भी खतरनाक ओवर पावर गन आने वाली है जिसे आपने ना कभी सुना होगा ना तो कभी देखा होगा या तो एक बाग किने किने को तो पता भी होगा कि ये गन हट चुकी है फ्री फैर के कुछ गेम्स मैंसे यानि की मोड्स मैंसे जैसे कि रैंग मैच और बर्मूरा मैच अगर ये कुछ गन वापस आ जाए तो भाई तहल का मचा देंगी और ये जो M249 है अगर हम इसे हेट शॉट लेने की कोशिश करते हैं तो ये अराम से दे देती है जैसे कि ये देखो मैंने वापस से हेट शॉट लिया इससे हेट शॉट लेना बहुत ही जादा बहुत ही जादा असान है और अगर कोई प्रो प्लियर इससे हेट शॉट लेने की कोशिश भी करता है तो अराम से ले सकता है तो बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट ओवर पावर गन की तरफ तो वो है नमबर थ्री AWM अब मैंने AWM को नमबर थ्री पे इसलिए रखा है क्योंकि इसका डैमेज 150 है बोडी पर और हेट पे 605 या उससे भी जादा का देती है और AWM जो एक भूती तगडी स्नाइपर है और अभी तक फ्री फायर में टॉप नमबर वन पे AWM ही है जो इतना तगड़ा डैमेज देती है इसलिए मैंने इसे नमबर थ्री पे रखा है तो कोई शक्की बात है क्या इसमें नहीं ना और अगर कोई प्रो प्लेयर है जिसे AWM एक तम तगडी चलानी आती है तो उसके लिए तो भई ये एक हैक टाइब का हो जाएगा हैक वैसे कुछ लोग मतलब AWM को चलाना उन्हें नहीं आता है तो अगर आपको चाहिए एक ऐसी वीडियो जिसमें मैं सिखा हूँ आपको कि AWM कैसे चलाता है उसका बेस्ट वे तो चैनल को सब्सक्राइब कर तो और बैल नोटिफिकेशन को अन्लॉक कर दो ताकि उस वीडियो की आपको जल्दे से जल्दे नोटिफिकेशन मिले और वो चूट ना जाए और जिस प्लेयर को AWM को एक दम अच्छी तरीके से चलाना आता है तो वो पास मैं से भी जाने कि ओनली फाइफ मीटर की दूरी मैं से भी किसी को अराम से मार सकता है और अराम से भाई अराम से भाई लोग चला शब्र करना सीखो शब्र का फल मीठा होता है तो वीडियो को सकिप मत करना नमबर फूर आएगा भी पर अगर आपने सकिप की तो AWM के कुछ बहतरीन शॉट्स आपको नहीं मिल पाएंगे तो वीडियो को फुल देखें अब ये देखें हेट पे मारूँ का इसके 605 का डैमेज येस इस हेट शॉट के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दो कमेंट में भर दो कि कैसा था ये शॉट और जो अजुबाई का फैन है उसे तो AWM के बारे में पता ही होगा तो AWM के लिए एक लाइक ठोक तो वहाँ पे लाइक का बटन ठोक दालो तो नमबर फूर एक ऐसी गन है जो भाई जिसे हराना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है तो वो आने वाली है तो यह गन तो हट चुकी है पर मैंने इसमें से ट्रेनिंग ग्राउंड मैंसे निकाली है जो गन है इसकी वज़े से आगे इसके शिल्ड आ जाती है और अगर हम इसमें बैठ के बैठ के इसमें सफायर करता है तो कोई हमें नहीं हरा सकता और ये प्लाजमा की थोड़ी तरह है ये थोड़ी सी थोड़ी सी ये प्लाजमा की तरह है बिकाज जब मतलब आखरी में इसकी शील्ड थोड़ी देर के लिए गायब हो जाती है क्योंकि वो चार्ज हो रही होती है तो भाई ये ये जो गन है ये बहुत ही सही गन है पर ये फ्रीफार वालों ने हटा दी क्योंकि उनने सोचा कि भाई अगर ये ऐसा होगे तो फिर प्लेयर्स बोलेंगे तो चीटिंग है भैंकर इतनी तगड़ी करना कर तुमने दाल दिये तो कोई प्लेयर या नूब प्लेयर भी हमें हरा देगा असानी से तो भाई फ्रीफा बहुत ही ज़्यादा अगर इससे हम स्कोप में लगा के फायर करते हैं ये देख जैसे इस इतना ज़्यादा डैमिज पड़ेगा बाड़ी पे की हेड मारने की जरूरत ही नहीं है हैड मारने की जरूत ही नहीं है और यह सिर्फ सिर्फ अपनी एक गोली से स्कोप में लगा कर अपनी एक गोली से पूरी गलू ul को तोड़ सकती है वो भी अराम से है? यह हैकर है क्या इस सामने वाला? हैकर भाई? अब अब मर के अब हैंकर क्या खतरनाक है करे तू बहुत अगड़ा है करें लग जा अबे हैडशॉट नहीं लगा लग जा अब लगेगा वैस हाँ तो ये ग्लू वाल को सिर्फ एक सिर्फ एक गोली में खरतम कर सकती है तो जिसकी बीगलन है फेवरिट सीजी फिफटीन जा जिसको भी पसंद आई सीजी फिफटीन चैनल को सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को अनलॉक करना मत भूलिएगा को एक हैकर से मिलाता हूँ ये सामने वाला अगर आपने देखाई होगा जिसे मेरा भी मारा ये एक हैकर था इसे तो मैंने रिपोर्ट कर दी अब अब मैंने इसकी रिपोर्ट करनी है ये हम क्या फाल तुमें यहाँ पर क्या कर रहे हैं यहां पर हम टाइप बास करना है यहां है कर लेगा और हम फाल तुम्हें है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेर नोटिफिकेशन को न लग कर दो तब तक के लिए गुड़ बाई